और आने वाले जुलाई में याद रखेगा 5 से 7 जुलाई को जो एग्जीबिशन हमारे नेरोपी में होने वाली है उसके बाद का रिजल्ट आप देखेंगे लाइफ राजस्तान चौक पर नमस्कार मैं आपके साथ प्रिया बंसुल और आप देख रहे हैं राजस्तान चौक फेडरेशन आफ राजस्तान ट्रेड अन इंडस्ट्री इतिहास रचने जा रही है पांस से साथ जुलाई तक केनिया की राजधानी नौरेबी में इंटरनाशनल ट्रेड अन इंडस्ट्रियल फेर अन एक्जिबीशन आयोचित होगी MSME का प्रतिनिदित्व करने वाली देश की किसे भी संस्ता का ये बड़ा कदम माना जा रहा है एक्जिबीशन की तयारियों के लिए 40 का एक प्रतिनिदित्व नौरे भी पहुच चुका है 40 की टीम ने केनिया एक्जिबीशन कमीटी के चेर्मैन मिलन गर्ग 40 वोमन विंग की वाइस प्रेसिदेंट नीला मित्तल और 40 यूथ विंग के वाइस प्रेसिदेंट प्रेशान शर्मा शामिल है सपोर्ट मिले वाला हमें इन से हर तरह के लाइसेंस हर तरह की चीजे हम यहां से पॉसिबल कर सकते हैं अब मैं पूछना चाओंगी आपसे जो के की सेंटर जो आपका कन्वेंशन सेंटर है वहां पर जो एक्जीबिशन होने जा रही है उसकी तैयारियों में अब हमें और कितना वक्त चाहिए यह हो चुकी है KICC जो venue अभी इस एग्जिबिशन का डिसाइड किया है हम लोग ने वो अलमोस्त निंटी परसेंट तैयारिया हो चुकी है है एग्जिबिशन और इस वन्यू अलड़ी सलेक्टेड भी पेडियम इवन सम एड्वास एमेंट अलड़ी और प्रिया तो जो एक्जिबिशन के एटो जेट जो हमें चीजे चाहिए उनकी तयारिया हो चुकी है MSME सेक्टर संभावनाओं से भरपूर है विबिन देशों में व्यापार संभावना तलाशने की तयारी में प्रदेश की उगमी है इसको लेकर 40 का दल नौरेभी दौरे पर है Federation of Rajasthan Trade and Industry की ओड से 5 से 7 जलाय तक केन्या की राजधानी नौरेभी में आयूजिक की जाने वाली International Trade and Industrial Fair and Exhibition की तयारियों का जायजा लेने के लिए 40 की टीम केन्या पहुँच चुकी है इस टीम में केन्या एक्जबीशन कमीटी के चेर्मैन मिलन गर्ग, 40 वुमन विंग की वाइस प्रेसिडेंट नीला मितल और 40 यूथ विंग के व्राइस प्रेसिडेंट प्रशांच शर्माश शामिल है मैं इसके बारे में बोलता हूँ कि यह 100% मुझे तो 100% है कि यह सक्सेस्फुल जाएगा और जैसा कि अगर कमपेरिजन किया जाए पहले भी मैंने बोला है सुरे संक्रवाल जी से साथ अमारी इस एक्जिबिशन को लेकर बहुत सारी तैयारियां बहुत सारे डिसकेशन होते रहे हैं और होते रहेंगे जब तक कि वी विल मेक दा सक्सेस्फुल इस इवेंट अगर इंडिया और अफ्रीका को हम कमपेरिजन कर रहें तो जो इंडिया राजस्तान से जो बीनिसमेन आने वाले हैं जो राजस्तान में वो लोग पास साल में करेंगे वो यह मैं गारेंटी देता हूं यहां पर एक से दो साल में कर पाएंगे नौरीबी में 40 टीम ने राजस्तानी असोसियेशन केन्या के अध्यक्ष सोनवीर सिंग और नर्मल चौधरी से मुलाकात कर आयोजन की तयारियों पर चर्चा की है 40 के चेर्में सुरेश अगरवाल ने बताया कि इंटरनाशनल ट्रेड एन इंडस्ट्रियल फेर एन एग्जबीशन का आयोजन नौरीबी के केन्या इंटरनाशनल कन्वेंशन सेंटर में होगा अधिकारियों के मुलाकात के बाद इसे एग्जबीशन के आवश्यक्ता के अनुसार बुक कर दिया गया है इस एग्जबीशन का केंद्र सरकार का MSME मंत्रा ले और राजिस्तान सरकार का भी सयोग मिल रहा है बात करके इस प्रोग्राम को पूरी तरह से इन टोटल डिसिप्लेन इसको पूरा करने वाल है और आई होब के जितने भी एग्जबीशन साते हैं उनको एक भी लेश मात्र का भी कम्प्लेंट रही आगा आप से पूछेंगे जंद प्रकाजी आपने अभी बात पूली ती जो मुझे बहुत फैसोनेट करी थी वहां से यलो फीवर का तो नगा के आएंगे पोलियों की डोस क्यों ज़रूरी है जैसे कि Kenya यलो फीवर ख्री है वैसे ही इंडिया भी पोलियो फ्री करती है तो इसलिए एक्षेंज वैक्सिनेशन है जब इंडिया से आप जाते हो इजा के निया में आते हो तो यलो फीवर लगाना मस्ट है तो Kenya से इंडिया जाते हो तो यलो फीवर फोलीवर मस्ट है लास्त पर निमल जी से पूछुए जब भी यह जितनी एक्जिपिशन्स हुई है कि आप खाली हाथ बिल्कुल नहीं जाने वाले आप जोली भर के ही जाएंगे क्या बात है तो सुरेश अगरवाल जी जो 40 के प्रसीडेंट है जिन्हों नहीं इनिशेटिव लिया है इस इनिशेटिव को हम आगे बढ़ाएंगे और आने वाले जुलाई में याद रखेगा 5 से 7 जुलाई को जो एक्जिविशन हमारे नेरोपी में होने वाली है उसके बात का रिजल्ट आप देखेंगे लाइफ राजिस्तान चौक पर हमारा मकसद है कि MSME सेक्टर अपनी उतपाद गुनवत्ता के साथ वैश्विक बज़वार तक पकड़ बनाएं छोटी काईयों के उतपादों को भी बड़ा बज़ार मिले 40 के चेयर मैं सुरेश अगरवाल ने बताया कि 40 की टीम करीब 10 दन के दोरे पर है टीम के सदस्यों की मुलाकात इंवेस्टर सर्विसेस के महाप्रबंद गुर्चा एब बिड्डू से हुई है टीम के सदस्य अन्य अधिकारियों, स्थानिय कारोबारियों और दूतवास अधिकारियों से भी मुलाकात करेंगे केन्या के MSME सेक्टर से जुड़े प्लेयर्स की भागिदारी भी सुनिक्षित की जा रही है अफरिका के साथ देशों ने की अपास संभावना है केन्या, युगांडा, साउथ सुडान, तंजानिया, इथो बुरुंडी जैसे कई देश आर्थिक विकास पर आगे बढ़ रहे हैं लिकिन संसादन की कमी है इसलिए 40 केन्या में भी एक्जबीशन आयोजित कर रहा है इसके माद्यम से विबिन सेक्टर से जुड़े राजस्तान उद्योगपती और वेपारी अफरिकी देश वेपार की संभावना तलाश होंगे महिला उद्योगपतियों को भी एक्जबीशन में प्रयाप्त जगे दी जाएगी अभी तक के लिए राजस्तान चौक में इतना ही इजाज़ा दीजिये नमस्कार